नमस्ते दोस्तों, ये सॉफ्टवेयर है फोटोग्राफी बिजनेस के लिए। जो भी फोटोग्राफर्स है वो ये सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर बहुत ही सिंपली तरीके से बनाया गया है, जिसमें कि हम पूरा अपना बिलिंग, इंक्वायरीज, कस्टमर के डिटेल्स, सर्विसेज ये सब मेंटेन कर सकते हैं। ये हमारा डैशबोर्ड है जिसमें हम अपनी टोटल कितने सर्विसेज है, ऑर्डर कितने हैं और इंक्वायरी कितनी है वो देख सकते हैं। टू डेज़ ऑर्डर कौन कौन सी है इसके रिमाइंडर भी हम इसमें लगा सकते हैं। सर्विस ग्रुप में हम सर्विसेज क्रिएट कर सकते हैं, जो भी ग्रुप है, जैसे कि वीडियो हो, फोटोग्राफी हो, या फिर हम अगर इवेंट मैनेजमेंट के अंडर भी काम कर रहे हो तो जो भी मटेरियल है वो भी हम सर्विस ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। सर्विसेज में हम कौन कौन से सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उसके डिटेल्स हैं। इसमें हम ड्रोन वीडियो जैसे कि सिनेमेटोग्राफी या फिर शॉर्ट वीडियो हाइलाइट्स ऐसे की सर्विसेज हम ऐड कर सकते हैं। जब हम सर्विसेज ऐड करते हैं तो इसमें हम ग्रुप सिलेक्ट करते हैं, ये वीडियोग्राफी है या फिर फोटोग्राफी है। सर्विस इन्वेस्टमेंट मतलब क्या है इसमें कि टेंटेटिवली हम इसमें कितना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, हमारा मैन पावर हो या फिर you know कुछ चार्जेस वगैरह हो, वो हम इसमें कंसिडर कर रहे हैं। सर्विस सेलिंग में हम जो भी सेलिंग कॉस्ट है वो डाल रहे हैं। इससे क्या होगा दोस्तों कि हम अपना बिजनेस कितने प्रॉफिट में है ये जान सकते हैं। तो जब हम इन्वेस्टमेंट कॉस्ट और सेलिंग कॉस्ट अगर करेक्ट डालते हैं तो अपना बिजनेस कितने प्रॉफिट में है ये हम जान सकते हैं। इंक्वायरी डिटेल्स में हम इंक्वायरी ऐड कर सकते हैं, जो भी इंक्वायरी आती है वो हम ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैं अभी कर रहा हूँ, कौन से डेट में इवेंट है, इवेंट का टाइम क्या रहेगा, टाइप ऑफ इवेंट, वेडिंग है या पर्सनल है या कपल है या जो भी है। फॉर एग्जांपल एंगेजमेंट, आज का डेट ऑटोमेटिकली आ जाता है। कस्टमर नंबर, उसका कॉन्टैक्ट नंबर जो भी है वो हम यहाँ पे डाल सकते हैं। उसका email ID, email ID compulsory नहीं है। कस्टमर का डिटेल एड्रेस, और इसमें हम अगर सिलेक्ट करते हैं ग्रुप में वीडियो, तो वीडियो जो भी जितने भी टाइप के सर्विसेज है वीडियो सेक्शन में हम वो ऐड कर सकते हैं। जैसे कि ट्रेडिशनल वीडियो हो तो ऑटोमेटिकली उसके चार्जेस आ जाते हैं। मान लो कि Photography कैटेगरी में है तो उनका रिक्वायरमेंट क्या है क्लाइंट का, उनको एल्बम कौन से टाइप का चाहिए, उसमें कितने नंबर ऑफ पेजेस है, वो हम सब डाल सकते हैं यहाँ पे। जैसे कि अभी टेन पेजेस है तो ऑटोमेटिकली वो कैलकुलेट कर लेता है कितने चार्जेस रहेंगे। टैक्स है, टैक्स ये ऑप्शनल है, अगर ज़ीरो रखते हैं तो ज़ीरो आता है। कुछ डिस्काउंट वगैरह देना हो तो वो भी दे सकते हैं। यहाँ पे सबमिट करने के बाद अपना रिकॉर्ड सेव हो जाता है, जो भी इंक्वायरी है वो सेव हो जाती है। अगर उनको प्रिंट वगैरह देना हो तो यहाँ पे प्रिंट ऑप्शन है जहाँ से हम प्रिंट दे सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर पूरा प्रोफेशनली बनाया गया है, जैसे कि आप देख सकते हो जो यूज़र इंटरफेस है वो भी प्रोफेशनली है, टर्म्स कंडीशन वगैरह वगैरह वो सब ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। आप ये टर्म्स कंडीशन एडिट भी कर सकते हो, यहाँ से आप प्रिंट दे सकते हो डायरेक्टली प्रिंटर में। आप पीडीएफ फाइल भी सेव कर सकते हो इसका, अगर आप प्रिंट इनवॉइस करते हो तो पीडीएफ फाइल भी यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि डेस्टिनेशन हो तो सेव एज पीडीएफ ऑप्शन है, तो इसकी पीडीएफ भी ऑटोमेटिकली बन सकती है। ऐसे हम कर सकते हैं। आफ्टर सेविंग हम पीडीएफ सेव कर सकते हैं, को व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ से हम एस्टिमेट वगैरह जो है, जो पीडीएफ हमने सेव की थी वो हम सेंड कर सकते हैं। उसके बाद है ऑर्डर्स। ऑर्डर्स मैनेजमेंट क्या है कि हम ऑर्डर वगैरह अगर एस्टिमेट देते हैं और उसका ऑर्डर फिक्स होता है तो वो ऑर्डर हम फाइनली उसको सेंड कर सकते हैं। जैसे कि अभी हम यहाँ पे ऑर्डर ऐड कर रहे हैं तो ऑर्डर ऐड करते टाइम उनका जो भी कंफर्म डेट है वो ले सकते हैं, जो भी इवेंट टाइप है, इवेंट टाइम है वो ले सकते हैं, इवेंट का टाइप कौन सा है, अगर वेडिंग है तो वो हमने सिलेक्ट किया है। इनवॉइस नंबर ऑटोमेटिकली जनरेट होता है, बाकी जितने भी इनपुट्स है वो हमें देने हैं।
डिलीवरी डेट क्या है उसकी वो हम मेंटेन कर सकते हैं। अभी इनका जो भी सर्विस है हमें देना है वो अगर फाइनल होता है तो ऐसा वन बाय वन सर्विस हम इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे कि वीडियो हो तो वीडियो भी, फोटोग्राफी हो, वो सब डिटेल्स हम ऐड कर सकते हैं, वो ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर लेगा। एडवांस अमाउंट वो कितना दे रहा है अभी वो हम इसमें डाल सकते हैं, तो उसके बाद ऑटोमेटिकली ड्यू अमाउंट कैलकुलेट होता है। वो अगर इंस्टॉलमेंट में भी पैसे देता है तो वो भी यहाँ पे मेंटेन होता है। जैसे कि यहाँ पे हम इंस्टॉलमेंट कलेक्ट कर सकते हैं। अभी वो कौन सी तारीख को दे रहा है नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट, सपोज आज ही दे रहा है तो यहाँ पे मैं डाल सकता हूँ उसने आज इतने पैसे दिए, तो ड्यू अमाउंट यहाँ पे भी ऑटो कैलकुलेट हो जाता है। तो हम जब भी इनवॉइस प्रिंट करते हैं तो ऑटोमेटिकली उसका इनवॉइस आ जाता है। ये पूरा इनवॉइस प्रोफेशनली डिज़ाइन किया गया है, जहाँ पे आपको पता चलता है। इस यहाँ से भी आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो। रिपोर्ट जनरेट होता है, पर सर्विस हमें कितना प्रॉफिट हुआ है, मतलब इससे हमें पता चलता है कि आज तक हमें ज़्यादा डिमांड कौन से सर्विस के लिए है, कौन से कैटेगरी के लिए है ये बिज़नेस में, तो यहाँ से हम एनालाइज कर सकते हैं। सेल रिपोर्ट है, हमारा कितना सेल हुआ है, कौन से सर्विस का हुआ है, वो डिटेल यहाँ पे दिखता है। ये रिपोर्ट हम एक्सेल में भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं, पीडीएफ में या प्रिंट भी ले सकते हैं इसका। हम यहाँ पे डेट वाइज भी फिल्टर कर सकते हैं। प्रॉफिट है, मुझे बिजनेस में कितना प्रॉफिट हुआ है, जैसे कि हमने देखा था कि हम जब भी सर्विस ऐड करते हैं तो उसमें हमने डाला है हम कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं और उसका सेलिंग कॉस्ट कितना रखा है, तो वो हिसाब से यहाँ पे ऑटोमेटिकली अपना प्रॉफिट कैलकुलेट हो जाता है। तो यहाँ पे अलग-अलग रिपोर्ट है, पेड रिपोर्ट है, लोगों ने आज तक कितने पैसे दिए हैं हमें, वो पूरा पेड रिपोर्ट यहाँ पे दिखता है। उसके बाद है पेंडिंग रिपोर्ट, मतलब हमें किससे कितने पैसे लेने हैं वो पूरा रिपोर्ट यहाँ पे दिखता है। तो ये, ये क्या होता है ना कि आ, हमें अगर आज के दिन पूरे क्लाइंट का फॉलोअप लेना है तो एक शीट में ही पूरे नंबर आ जाते हैं, उनको हम कॉल कर सकते हैं और बता सकते हैं कि सर आपके इतने पैसे बाकी है, आप तुरंत जमा कर दो।
फिर है सेटिंग ऑप्शन। सेटिंग में हमने क्या किया है कि आप अपना लोगो भी चेंज कर सकते हो, आपका नाम भी चेंज करते सकते हो सॉफ्टवेयर का, उसमें जो भी करेंसी है या फिर फुटर में जो भी डिटेल्स है या फिर टर्म्स कंडीशन है जो कि इनवॉइस में है वो हम एडिट कर सकते हैं यहाँ से। ये अपडेट करने के बाद ऑटोमेटिकली वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाता है। ईमेल मैनेजमेंट है, अपना ईमेल एड्रेस वगैरह यहाँ पे डाल सकते हैं। देन है एसईओ, जो कि अगर आपको वेबसाइट वगैरह बनाना हो खुद का तो यहाँ से एसईओ मेंटेन हो सकता है। ये लिस्ट में हमें टू डेज़ ऑर्डर दिखता है, जहाँ पे हम देख सकते हैं कि आज मुझे किन किन के ऑर्डर है वो सब। एडमिन का प्रोफाइल है, यहाँ से आप अपना फ़ोटो डाल सकते हो खुद का, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपका ईमेल आईडी और डिटेल्स यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद है चेंज पासवर्ड, एडमिन अपना खुद का पासवर्ड चेंज कर सकता है और लॉग आउट। ये सॉफ्टवेयर पूरी तरह से सिक्योर्ड है, इसमें सिक्योरिटी ऑडिट भी किया गया है और इसमें डेटा लीकेज का कोई इशू नहीं आता है। तो ये बहुत क्वालिटी प्रोडक्ट है। मैं सब फोटोग्राफर फ्रेंड्स को रेफ़र करूँगा कि आप ये सॉफ्टवेयर के बारे में सोच सकते हो। इसकी कीमत मैं आपको फ़ोन पे बता सकता हूँ या फिर मुझे आप व्हाट्सएप कर सकते हो। Thank you.